हेलो, वेरी गूड इवनिंग, वही हम लोग वही हिस्ट्री की जो हमारी सीरी चल रही है, एंसेंट हिस्ट्री की, ठीक, साथ सीरीज को आपने अच्छा रेस्पॉंस दिया, ट्रेमेंडेस रेस्पॉंस आया आपके तरब से, ठीक, यह बड़े अच्छी बात है कि आप लोग सिंसियर हो चुके हैं आप, क्योंकि आपका जो एक्जाम है, धर्टेज, राउंड दी कॉर्नर, तो इसमें हम लोग पहला क्वेशन लेंगे कि निमलिखित में कौन सा सिक्का गुप्त काल के दोरान, चांदी में जारी किया गया था, चांदी में कौन सा सिक्का जो है, आप और गुप्ता पीरियड में जो है, आपके के कहते हैं, सिलवर कॉइन हुआ करता था, चुक, और जो आपके दिनार होता था, या डाइनर होता था, ये क्या होते थे आपके डाइनर, गोल्ड कोईन सुआ करते थे, गुप्ता período में gold coins को का जाता था diner दिनार। और जो इनके जो आपके कहते हैं भंडार मिले हैं जो इनका ढेर मिला है वो कहाँ पर मिला है? इनका जो deposit मिले है आपके या heap जिसे का जाता है heap यह कहां पर मिला है? बैाना भरत्पुर राजिस्थान में बयाना भरतपूर राजिस्तान में काकणी जो है यह कोपर कोईन वह करता था कामे का सिक्का होता था यह कामे का सिक्का और यह मौर्यकाल का था कब का था यह मॉर्यन पिरियद का मॉर्यकाल का ठीक और यह जो निस्क हुआ करता था निस्क जो था यह आपको क्या था निस्क का कि यह आपके के जहते हैं आजे ओर्नामेंट भी से यूज करते थे अर्मेंट काbenला होता है आपके अपने पुराने जमाने में देखिये होगी थिकों की माला वगरा पहनते थे महिलाएं खास तर पर तो यह आपके कथ था यह वैदिक काल में था है वैदिक पिरियड में तेक वैदिक काल या वैदिक पिरियड का कोईन था है और एक क्वेशन आपके कई बार एक जाम में आता है कि वाट इदा स्टडी अप कोईन्स तो स्टडी अप कोईन्स क्या कहलाता है यह कहलाता है आपके न्यूमिसमैटिक्स न्यूमिसमैटिक्स यह भी आप ध्यान रहें स्टडी अप कोईन्स न्यूमिसमैटिक्स कई बार एक जाम में आता है नेक्स्ट कुश्चन है संगम यूग में तोलका पियाम का सबसे क्या था ये मनला किस से रिलेटेड था ये था आपका तमिल साहित्या तमिल साहित्या तिक मने क्या था आपके तमिल साहित्य में भी क्या था ये आपके ग्रैमर से था ग्रामर मने व्याकरण से रिलेटेड था ये किस से रिलेटेड था ये तमिल भासा का व्याकरण और तमिल आपको पता हो गई कि भारत की क्या है ये सबसे पुरानी भासा है इते दा ओल्डेस क्लासिकल लैंग्वेज आफ इंडिया और कभ इसे क्लासिकल का दर्जा मिला 2004 में सास्रिय भासा कब बनी ये तमिल हमारी ये बनी आपके 2004 में संगम कई बार एक जाम में आता कि संगम क्या संगम क्या होता था उस जमाने में संगम जो था ये तमिल कवियों की सभा तमिल कवियों की सभा इसे का जाता है इंग्लिश में असेंबली आप तमिल पॉइट्स असेंबली आप तमिल पॉइट्स और ये जो संगम हुए तीन संगम हुए ये और ये कहां पे हुए आपके म मदुराई में मदुराई तामिल नाडू में मदुराई तामिल नाडू में पुश्य नम्मर थ्री चीनी यात्री सुनियूंग कब भारत आया था पास्सो सत्रा अठारा इस्वी या एडी में किसके बाद आया था आफ्टर फायान किसके बाद आया था ये फायान के बाद आया था ये फायान जो क्या था आपके भारत आने वाला आपके के कहता हैं फर्स चाइनीज पिलिग्रिम या यात्री था जो कि किसके समय में आया था चंद्रगुप्त चंद्रगुप्त सेकिंड या विक्रमादित्य के समय में ये भारत आया था ये भी कोश्चन आप ध्यान लखें इस कोश्चन आथा कि पायान कब आया था तो ये चंद्रोप तो सेकेंड या चंद्रोप तो विक्रमादित्य के समय में भारत आया था next question है किस राज्य में ओधन्त पुरी सिक्षा केंद्र था ओधन्त पुरी जो था एक जगह है बिहार सरीफ बिहार सरीफ जो एक कहा का artistic है बिहार का इसके जो founder था संस्थापक के कौन था गोपाल गोपाल कैसे इसका founder था जो कि क्या था यह पाल वंस का पाल वन्स का संस्तापक था यह एक पाल वन्स का फाउंडर था और इस पाल वन्स ने जो है मुसली कहां पर शासन क्या बेंगाल में इसका सासन कहां था बंगाल में यह भी ध्यान रखें नेक्स्ट कुश्चन है निमलकित में कौन सा एक बहुत संप्रदाई नहीं है तो यह हमने पहले भी डिस्कुस कराओगा दिगंबर दिगंबर जो है यह किस से समंदित है दिगंबर संप्रदाई या सैक्ट यह है आपके जैन धर्म जैन धर्म वह बे कौन से महावीर स्वामी के अन्याई पॉलोवर्स पॉलोवर्स आफ लॉर्ड महावीर इनको कहा जाता आपके दिगंबर और जो दूसरे हैं आपके पार्श्वनाथ पार्श्वनाथ के अन्याई क्या कहलाते हैं यह कहलाते हैं स्वितंबर जैन जो आपके वाइट कबड़े पहनते हैं वाइट होते हैं जो आपके कहते हैं कि नेक्स कुश्चन है किस बाद गरंत में सोला महा जनपतों का वर्णन है यह है अंगूतर निकाई में और इनमें जो सबसे सकतिशाली जो महा जनपत था सोला महा जनपतों में यह था आपके मगद तो आप वीडियो देख सकते हैं अपना महा जनपतों के उपर एक स्पेशल वीडियो है स्पेशल वीडियो भी मैंने बना रखा उसमें पूरी डिटेल में बता रखा कि कौन से महा जनपत कहां पर था इसका संसापक वगरा कौन थे यह स्सी में कई बार आते हैं इस तरह के क्वेश्चन यह आप देख लें अलग से वीडियो भी है इसके उ औरुपर नेक्सट वार्दन के समकालें एक इसकेंपररी साउथ इंडियन रूलर कौन था यह एक पहले भी पढ़ा वाय पुलकेशिन सेकेंड को को में से वंसका था ये चालुक्या जालुक्या वंसका जालुक्या राजा था और हर्स वर्दन का सासन काल हमने बढ़ा होगा 606 से लेके 647 AD और इसी पुलकेशिन सेकिंड ने हर्स को 647 AD में AD में नर्मदा नदी के नर्मदा नदी के कट पर हराया यह हम लोग पहले भी कर चुके हैं एहूल अभिलिक वगरा वगरा एहूल इंस्क्रिप्शन वगरा तो उसमें आपने देखा होगा यह मैंने बता रख्था है नेक्स्ट कुश्चन है निमलिकित में कौन सा रास्ट कुटों का सबसे स्थाई योगदान है वह है पंपा पोना राना यह तीन जो राइटर हैं इन्होंने क्या क्नड कविताओं को लिखा क्नड कविताओं को लिखा इन्होंने और कैलाश मंदिरों का निर्मान करवाए है कैलाश टेम्पल का निर्मान करवाए इन रास्ट कुटोंने कैलाश टेम्पल नेक्स्ट कोश्चन है रविकीर्त यह एक जैन जिनोंने एह होल एह होल प्रस्टस्ति अविलेख लिखे इसको किसका सरक्षन प्राप्त था तो यह हमने पहले भी पढ़ा हुआ है की पुल केशन सेकेंड के हैं दरवारि कभी था यह तरवारी कभी यह कोट पॉय जिस्से का जाता है है प्रवी कीर्टी झो जैन था यह कि मिवल पूलकेशन से दरवारी कभी था है स्यासरिट से भारत सरकार ने अपने परतीकों को उधार लिया और अपनाया तो यह किसे हैं अशोक अशोक का शारनाथ जो आपके के कहते हैं वह लॉयन है अशोक का क्या है शारनाथ लॉयन इसको भारत सरकार ने क्या क्या है अपनाया है शारनाथ कहां पर यह वारणा सी यूपी में है आपके सारनाथ में क्या है central दिबेतन ङंतों इभेतन यॹन इनींवर्सिटी यह यह वह कई वार आता है कि केंदर्य है बन्यंगों विश मॉधिया खांपर में और सारानाथ qp में नेच्स बड़ा फॉट्फुल कोश्चन है 6th century BC वजन एजोब, छटी सदाव इस पूर में क्या हुआ किसकी उम्रती इसका अंसर है religious ferment。 religious ferment का मलग क्या होता है? धार्मिक उत्सा, धार्मिक उत्सा का मत्वज़ क्या है? इस में बहरत में जैन धर्म, बाद धर्म, बहुत धर्म का विकास हुआ, इसका विकास हुआ, जैन धर्म, बहुत धर्म का विकास हुआ, चाइना में क्या है आपका Confucius, Confucius नाम का एक दार्सनिक आया, उसकी विचार धरा का विकास हुआ, Confucius, आइडियलाजी डेबलाप हुए चैना में, और इरान में, इरान में क्या वाइसी दुरान, जो अरस्टर जो था, जो अरस्टर ने प्रोटेस्ट किया था, जो जर्थूस्ट था, इसने क्या क्या आपके प्रोटेस्ट क्या, विरोथ क्या वहांके, शासक का विरोद क्या था इरान या पर्शिया में और आपको पता होगा यह जरत्र या जरत्रुस क्या है कौनसे धर्म का संस्थापक है यह पार्सी धर्म का संस्थापक पाउंडर अफ पार्सी पार्सी रिलीजन तो यह जो पार्सी लोग है इंडिया मे जो सबसे कम मैं ये कहां से आय थे इंडिया में ये लोग आये थे आपके इरान से और इसका इसका पестоकौन था जर्थूस ये जो जर्थूस ने प्रोटेस्ट किया था वहाँ पे विरोध किया था अपने शासक का कि किया था आपके इसी दोरान सिक्स सेंचुरी बी-सी-ई की बात है मनें पांसो कुछ हिसा पूल की बात है यह नेक्स्ट कुश्चन है किस देश ने भारत से मौहिं जोदाड़ों की प्रसिद्ध डांसिंगल की मूर्ती वापस कहने को कहा है यह जो पाकिस्तान में सिंद गवर्मेंट है सिंद गवर्मेंट है पाकिस्तान में उसने दोजार चौदा में दोजार चौदा में डिमांड की थी और यह जो मूर्ती है डांसिंगल यह पच्छी सो इसा पूरू बी-सी-ई की बनी हुए है और यह जो है आपके 1946 से इडिज अंडर दा अंडर दा पजेशन आफ पजेशन आफ पजेशन आफ गवर्मेंट आफ इंडिया किसके पजेशन में हैं किसके पास है मूर्ती आजकल भारत सरकार के पास है और इस मूर्ती को जो है इस डांसिंगल के जो मूर्ती के है इसको कहां पर डिस्प्ले के लिए रखा गया है यह रखा गया है नैशनल म्यूजियम नैशनल म्यूजियम नई दिल्ली में यह कई बार आता है कि जो डांसिंग अले कांसे मिली है मोहन जुदाड़ों से मिली है तो पाकिस्तान इस पर क्लैम कर रहा है और यह आज कर डिस्प्ले के लिए रखे गई है कहां पर नैशनल म्यूजियम यू डेली यह थे वह आपके आज का जो वीडियो था आई होप आप जदे से जदे से जदे इसको लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें है वे गूड देल